तो इस वीडियो की मदद से आप जानेंगे कि कैसे ही modwebs एप्लीकेशन में कोई ऑर्डर के कंफर्म होते ही आप एक ऑर्डर कंफर्मेशन सेंड करें वाया WhatsApp, वो भी ऑटोमेटिकली। तो मैंने Pabbly Connect की मदद से modwebs और WhatsApp को इंटीग्रेट करके कुछ इस तरीके से ऑटोमेट किया है कि जब भी कोई न्यू ऑर्डर प्लेस होता है मेरी modwebs एप्लीकेशन के द्वारा, तो उसके ऐसा होते ही उसकी डिटेल्स की बेसिस पे वो WhatsApp से एक ऑर्डर कंफर्मेशन मैसेज सेंड कर देता है, वो भी ऑटोमेटिकली। तो ये सब कैसे होता है, आइए देखिए। तो प्रोसेस को शुरू करने के लिए आप अपने ब्राउजर पर लिखिए pabbly dot com slash connect, then enter कर दीजिए। ऐसा करते ही ये ले आएगा आपको Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे, जहां पर अगर आपने पहले कभी कोई अकाउंट क्रिएट नहीं करा है तो प्लीज़ इस साइन अप फ्री बटन का उपयोग करते हुए फ्री में एक अकाउंट क्रिएट कर लीजिए। और अगर आप पहले से ही हमारी सर्विसेज का उपयोग कर रहे हैं तो साइन इन पे क्लिक कीजिए। साइन इन पे क्लिक करते ही ये ले आएगा आपको Pabbly के ऑल ऐप सेक्शन की ओर, जहां करेंगे access now to Pabbly Connect. और ऐसा करते ही हम फाइनली आ जाएंगे हमारे अकाउंट की डैशबोर्ड पे, जहां हम करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो। और पहले इस वर्कफ्लो को कोई नाम देंगे, for example modwebs to WhatsApp automation. आप इसे कोई और नाम भी दे सकते हैं। देन क्रिएट पे क्लिक कीजिए और क्रिएट पे क्लिक करते ही ये ले आएगा आपको Pabbly Connect के ट्रिगर और एक्शन विंडो की ओर, जहां पर ट्रिगर एप्लीकेशन कहती है जब ऐसा होता है। अब क्या होता है, जब भी हम किसी एप्लीकेशन से डेटा रिसीव करते हैं तो यहाँ क्या हो रहा है, हमारी उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन से डेटा आ रहा है तो वो बन जाएगी हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन। और ऐसा होने पे एक्शन एप्लीकेशन कहती है तो ऐसा करो। अब क्या करो, जो डेटा आपने अपने ट्रिगर एप्लीकेशन से रिसीव किया है वो एक्शन एप्लीकेशन की मदद से किसी दूसरी एप्लीकेशन में फॉरवर्ड कर दीजिए। तो हमारे केस में क्या हो रहा है, जब भी हमारे modwebs एप्लीकेशन से कोई प्रोडक्ट परचेज होता है तो प्रोडक्ट के परचेज होता ही हम चाहते हैं WhatsApp के द्वारा एक ऑर्डर कंफर्मेशन मैसेज चला जाए हमारे उस कस्टमर को। तो उसके लिए यहाँ पर जो ट्रिगर एप्लीकेशन है वो मैं चूज़ करूँगा modwebs. और ऐसा करने के बाद यहाँ मुझे चूज़ करना होगा ट्रिगर इवेंट। तो ये ट्रिगर इवेंट क्या होता है, ट्रिगर इवेंट वो इवेंट होते हैं जिसके बेसिस पे हम हमारी वर्कफ्लो को स्टार्ट करना चाहते हैं। अब अगर आप आते हैं इसके ड्रॉप डाउन में तो देख सकते हैं जैसे कि न्यू ऑर्डर, कि जब कोई न्यू ऑर्डर प्लेस हो तब जाके हमारा ये ट्रिगर यहाँ से स्टार्ट हो, या फिर न्यू प्रोडक्ट, कि जब भी कोई न्यू प्रोडक्ट हम हमारी एप्लीकेशन में क्रिएट करें तो उसके ऐसा होते ही हमारी ये वर्कफ्लो यहाँ से स्टार्ट हो, या फिर हम हमारे प्रोडक्ट में कुछ अपडेट करें। ऐसे ही बाकी के भी आप ट्रिगर इवेंट्स यहाँ देख सकते हैं। तो आप जो भी ट्रिगर इवेंट यहाँ से चूज़ करेंगे उसके बेसिस पे आपकी यहाँ से वर्कफ्लो स्टार्ट हो जाएगी। तो फिलहाल हमारे कंडीशन में हम जाएंगे न्यू ऑर्डर के साथ, क्योंकि जब भी कोई न्यू ऑर्डर कंफर्म होता है उसके ऐसा होते ही हम चाहते हैं कि एक WhatsApp पे उनके ऑर्डर कंफर्मेशन मैसेज चला जाए। तो जैसे ही मैंने यहाँ पर ट्रिगर इवेंट चूज़ किया, आप देख सकते हैं यहाँ मुझे एक वेबहुक यूआरएल मिल गया है। तो भला ये वेबहुक यूआरएल किस लिए? तो वो इसलिए क्योंकि हम जानते हैं कि modwebs और Pabbly Connect ये दोनों अलग-अलग एप्लीकेशंस हैं, और अगर हम चाहते हैं इन दोनों एप्लीकेशन के बीच में कोई integration हो जिसकी मदद से हम डेटा रिसीव कर सकें हमारे modwebs एप्लीकेशन का Pabbly Connect की इस वर्कफ्लो में, तो उसके लिए हमें उपयोग करना होगा इस वेबहुक यूआरएल का, क्योंकि वेबहुक यूआरएल एकमात्र ऐसा यूआरएल होता है जिसकी मदद से हम डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं किन्हीं दो एप्लीकेशन के बीच में। तो मैं क्या करूँगा, इसका उपयोग करने के लिए इसको पहले कॉपी कर लूँगा। कॉपी करने के बाद मैं आपको लेके चलूँगा मेरे modwebs की एप्लीकेशन पे। तो आप देख सकते हैं मैं हूं अपने modwebs एप्लीकेशन के बिल्डर सेक्शन में, तो आपको भी आना है इसके बिल्डर सेक्शन के अंदर, और यहाँ आते ही आपको लेफ्ट हैंड साइड पे मिलेगा वेबसाइट सेटिंग्स का ऑप्शन। आप इसमें जाइए, इसमें आते ही आपको जनरल के अंदर मिल जाएगा एप्लीकेशंस का ऑप्शन, इसको चूज़ कीजिए। एप्लीकेशन को चूज़ करते ही यहाँ पर आप कीजिए ऐड एप्लीकेशन, और यहाँ से आप कनेक्ट वेबहुक को कनेक्ट कर लीजिए। देन डेस्टिनेशन यूआरएल में पेस्ट कर दीजिए वो वेबहुक यूआरएल जो आपने कॉपी किया होगा आपकी वर्कफ्लो से, और यहाँ आप इवेंट्स देख सकते हैं। ये वही इवेंट्स हैं जो मैंने आपको मेरे ट्रिगर इवेंट केस में दिखाया था। तो हमारे केस में हम क्या चाहते हैं, जब भी न्यू ऑर्डर कंफर्मेशन हो, राइट, तो इसलिए इस इवेंट को हम यहाँ से चूज़ करेंगे और ये जो पर्टिकुलर वेबहुक है वो इसी के साथ काम करेगा। तो सेव पे क्लिक कर देता हूँ और सेव पे क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं ये पर्टिकुलर वेबहुक इसमें ऐड हो चुका है। दैट मीन्स हमारे जो मॉड वेब एप्लीकेशन का integration है Pabbly Connect के साथ वो भी सेटअप हो चुका है। अब ऐसा होने के बाद आप यहाँ देखेंगे वर्कफ्लो में कि नीचे यहाँ ये इंतज़ार कर रहा है एक वेबहुक रिस्पॉन्स के कैप्चर होने का। तो भला वो किस लिए? तो वो इसलिए क्योंकि हमारा जो ट्रिगर इवेंट है वो है न्यू ऑर्डर, कि न्यू ऑर्डर प्लेस हो तो न्यू ऑर्डर प्लेस होने से क्या होगा, हमें कुछ डिटेल्स मिलेगी, ऑर्डर डिटेल्स, और उस ऑर्डर डिटेल्स के बेसिस पर ही हमें जो मोबाइल नंबर मिलेगा, कस्टमर नेम मिलेगा, तो हम उनकी डिटेल्स के बेसिस पर ही उनको एक WhatsApp मैसेज भेज सकते हैं ना। तो उसके लिए यहाँ ये वेट कर रहा है उस रिस्पॉन्स का। तो रिस्पॉन्स यहाँ भेजने के लिए हमें क्या करना होगा, integration तो हो चुका है, तो हम जाएंगे हमारे स्टोर की ओर। स्टोर में आते ही हम जाएंगे प्रोडक्ट्स में, और प्रोडक्ट सेक्शन में आप देख सकते हैं तीन प्रोडक्ट्स मैंने ऐड किए हैं, जैसे कि कबर्ड, सोफ़ा और चेयर। तो इसमें से कोई भी प्रोडक्ट मैं यहाँ से परचेस करूँगा और उसके बाद मैं जैसे ही उस प्रोडक्ट को परचेस करूँगा तो उसकी डिटेल्स आप देखेंगे कैसे कैप्चर हो जाएगी मेरी वर्कफ्लो में। तो पहला ही प्रोडक्ट है कबर्ड, तो मैं इसी के साथ जाता हूँ और उसके बाद मैं कर लेता हूँ उस प्रोडक्ट को प्रीव्यू। प्रीव्यू करने पे यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसको ऐड टू कार्ट कर सकता हूँ, तो मैं कर लेता हूँ और उसके बाद चेकआउट नाउ पे जाऊँगा। चेकआउट नाउ पे आते ही यहाँ पर ऑलरेडी एक प्रोडक्ट पहले भी यहाँ पर एडिड था, तो मैं इसको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। देन प्रोसीड टू चेकआउट करूँगा। प्रोसीड टू चेकआउट करने पे आप देख सकते हैं यहाँ मुझे डालनी होगी कस्टमर इन्फॉर्मेशन। तो मैं ऐसे ही यहाँ पर ये जो डमी डिटेल देख रहे हैं तो उन्हीं इन्फॉर्मेशन के साथ जाऊँगा और एक, एक ऐसे ही टेस्ट सबमिशन करूँगा। अब शिपिंग एड्रेस हमें यहाँ डालना पड़ेगा, रिक्वायर्ड होता है, सिटी में डाल देता हूँ देन इसके बाद एक ऐसा ही डमी जिप कोड जो एग्जिस्ट नहीं करता है। चाहे तो कंट्री भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, स्टेट रिक्वायर्ड नहीं है और कंपनी नेम भी रिक्वायर्ड नहीं है। मोबाइल नंबर यहाँ पर जो बता रहा है नाइन वन से स्टार्ट होगा, तो यहाँ पर जिस तरीके से नंबर दिया है नाइन वन लगा के मैं टेन स्टार्स लगा दूंगा, क्योंकि एज सच में एक टेस्ट पेमेंट डिटेल मुझे चाहिए, तो इसलिए मैं टेस्ट सबमिशन करूँगा। ओके, तो ऑलमोस्ट जो भी रिक्वायर्ड डिटेल्स थी और जनरली जो हमें डिटेल्स चाहिए होती है वो मैंने यहाँ फिल कर दी है। और ऐसा करने के बाद मैं जैसे ही करूँगा प्लेस इस ऑर्डर को, तो होगा क्या, यहाँ पर आप देखेंगे इसका रिस्पॉन्स कैप्चर हो जाएगा। तो मैं प्लेस करता हूँ ऑर्डर को और यहाँ ये कह रहा है thank you for your order, और यहाँ पर जो ऑर्डर है मतलब प्लेस हो चुका है। तो आते हैं हम हमारी वर्कफ्लो पे और आप देख सकते हैं यहाँ पर भी इसका रिस्पॉन्स आ चुका है और यहाँ पे लेबल आईडी आ गई है इलेवन। आगे बढ़ते हुए कस्टमर नेम आ गया है test dummy, customer email detail dummy at the rate dummy dot com, और उसके बाद जो मैंने यहाँ पर सिटी डाली थी, जिप कोड, एड्रेस में हाउस नंबर डाला था, बाकी डिटेल नहीं डाली थी तो नहीं आई है यहाँ पे। तो इसके अलावा जो प्रोडक्ट परचेज़ किया था वो भी यहाँ पर आ गया है। तो डिटेल्स यहाँ आ चुकी है। इस डिटेल्स के बेसिस पे हम क्या चाहते हैं कि एक ऑर्डर कंफर्मेशन मैसेज हम भेजें उन्हें वाया WhatsApp. तो उसके लिए यहाँ पर जो एक्शन एप्लीकेशन है वो मैं चूज़ करूँगा WhatsApp Cloud API को। देन इसके अंदर मुझे एक्शन इवेंट चूज़ करना होगा, तो मैं जाऊंगा सेंड टेम्पलेट मैसेज की, मैं इसके द्वारा एक टेम्पलेट मैसेज सेंड करना चाहता हूं। देन कनेक्ट पे क्लिक करूंगा और उसके बाद यहां करना होगा ऐड न्यू कनेक्शन। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपने पहले कभी WhatsApp Cloud API का कनेक्शन नहीं किया होगा Pabbly Connect के साथ, तो वो न्यू कनेक्शन स्टैब्लिश करने के लिए आपको यहाँ लगेगा एक permanent access token, phone number ID और WhatsApp बिजनेस अकाउंट आईडी। तो आप सोच रहे होंगे ये सब चीज़ें कहाँ से मिलेगी, तो मैं आपको बता दूं उसके लिए एक हमने हमारे चैनल पे वीडियो क्रिएट किया है जिसके अंदर आपको WhatsApp Cloud API के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। साथ ही साथ आप उससे ये जान पाएंगे कि आप कैसे ही एक टोकन, फ़ोन नंबर आईडी और WhatsApp business account ID generate कर सकते हैं। और आपको उस वीडियो का लिंक मेरे इस वीडियो डिस्क्रिप्शन के साथ मिल जाएगा, तो आप उसको फॉलो करते हुए आपके WhatsApp Cloud API का जो कनेक्शन है वो स्टैब्लिश कर लीजिएगा। लेकिन फिलहाल मुझे भी यहाँ पर आपको एक कनेक्शन स्टैब्लिश करके दिखाना होगा और उसके लिए मुझे टोकन, फ़ोन नंबर आईडी और WhatsApp बिजनेस अकाउंट की आईडी की ज़रूरत है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, न्यू टैब में जाऊँगा डेवलपर्स डॉट फेसबुक डॉट कॉम के साथ और इस पे आते ही आप देख सकते हैं मैं मेटा फॉर डेवलपर्स की डैशबोर्ड पे आ गया हूँ। यहाँ से मैं जाऊँगा माई एप्लीकेशंस पे, देन मेरी एडमिन एप्लीकेशन को यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लूँगा। ऐसा करने के बाद लेफ्ट साइड पे आप देख पाएंगे WhatsApp का ऑप्शन, मैं जाऊंगा इसकी गेटिंग स्टार्टेड पे। गेटिंग स्टार्टेड पे आते ही आप देख सकते हैं मैं आ गया हूँ वहाँ पे जहाँ से मुझे मिल जाता है एक access token, phone number ID और WhatsApp बिजनेस अकाउंट आईडी। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो एक्सेस टोकन है ये है एक टेम्प्ररी एक्सेस टोकन। इसका क्या मतलब हुआ, ये जो एक्सेस टोकन है ये एक्सपायर हो जाएगा तेईस घंटों में। तो अगर ये तेईस घंटों में एक्सपायर हो गया तो होगा क्या, तो हमारी जो वर्क फ्लो है वो अगले दिन से काम नहीं करेगी। तो आप ये सोच रहे होंगे तो फिर क्या मतलब हुआ इस एक्सेस टोकन का, तो मैं आपको बता दूं कि वैसे मैं इस टेम्परेरी एक्सेस टोकन का उपयोग कर सकता हूं फ़िलहाल, क्योंकि मैं आपको एक वर्कफ्लो क्रिएट करके दिखा रहा हूं, बट रियल टाइम में आपको ज़रूरत पड़ेगी एक परमानेंट टोकन की। तो ये परमानेंट टोकन कैसे जनरेट करते हैं तो मैं आपको बता दूं, उसके लिए भी हमने हमारे चैनल पे एक वीडियो क्रिएट किया हुआ है। तो आप उस वीडियो को फॉलो करते हुए आपके लिए एक परमानेंट एक्सेस टोकन जनरेट कर लीजिएगा और उसको सेव कर लीजिएगा, ताकि आपको जब भी ज़रूरत पड़े WhatsApp cloud API account को कनेक्ट करने की तो आप उसका उपयोग कर सकें। लेकिन यहाँ पर मुझे आपको ये कनेक्शन करके दिखाना है, तो मुझे फ़िलहाल के लिए तो इस टेम्प्रेरी एक्सेस टोकन के साथ ही जाना पड़ेगा। तो मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ, देन टोकन सेक्शन में पेस्ट कर देता हूँ। वैसे ही phone number ID, then last but not the least WhatsApp business account ID. तीनों डिटेल्स यहाँ से मैंने कॉपी कर ली है। इनको पेस्ट करने के बाद मैं सेव पे क्लिक करूंगा और सेव पे क्लिक करते ही आप देखिए विद इन सेकेंड्स मेरे WhatsApp cloud API account का जो यहाँ पे कनेक्शन है ये स्टैब्लिश हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर ये कनेक्शन स्टैब्लिश हो चुका है और ऐसा होते ही यहाँ से मुझे ये कह रहा है सिलेक्ट करने को टेम्पलेट नेम। तो आप सोच रहे होंगे ये टेम्पलेट नेम क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि अगर हम आते हैं इसके स्टेप टू की ओर तो इससे हमें पता चलता है कि जो हम व्हाट्सएप मैसेजेस सेंड करते हैं वो करते हैं विद दी एपीआई, और वो एपीआई कैसे क्रिएट करके हमारे खुद के मैसेज टेम्पलेट्स। तो ये मैसेज टेम्पलेट्स कैसे और क्या होते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ क्लिक here पे जाके, क्लिक here पे आते ही आप देख सकते हैं मैं आ गया हूँ मैसेज टेम्पलेट्स के सेक्शन में। तो ये हैं कुछ मैसेज टेम्पलेट जो मैंने क्रिएट किए हैं। इसमें आप इनके जैसे नाम देख सकते हैं, लैंग्वेज देख सकते हैं, प्रीव्यू होने पे ये कैसे दिखाई देते हैं और उनका स्टेटस कि अभी एक्टिव है। तो जो व्हाट्सएप के द्वारा हम उनको मैसेज भेजते हैं वो हम भेज सकते हैं एक टेम्पलेट के तौर पे, और वो टेम्पलेट हम कैसे क्रिएट करते हैं तो उसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं बटन दिया हुआ है क्रिएट टेम्पलेट का, उसको आप क्लिक कीजिए। ऐसा करने के बाद आप यहाँ से आपकी टेम्पलेट की कैटेगरी चूज़ कर लीजिए और फिर उसे कोई नाम दीजिए, लैंग्वेज किस लैंग्वेज में आप उसको बना रहे हैं, देन कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ डिटेल्स डालने पड़ेगी, लाइक आप किस तरीके का मैसेज भेज रहे हैं वो आप डालेंगे उसकी बॉडी टेक्स्ट में। इसके अलावा कोई हेडर ऐड करना चाहते हैं आप, जिसमें आप कोई डॉक्यूमेंट अगर ऐड करना चाहें, इमेज ऐड करना चाहें तो आप कर सकते हैं, और यहाँ हेडर में कुछ नाम भी रखना चाहें तो रख सकते हैं। वैसे ही आप अगर चाहते हैं इसके अंदर कोई बटन ऐड करना या आप कोई वेबसाइट लिंक ऐड करना चाहते हैं जिससे डायरेक्टली वो आपको आपकी वेबसाइट की ओर लेके जाए तो वो भी कर सकते हैं। बड़ा ही आसान है वो, स्टेप बाय स्टेप आप अगर करते जाएंगे तो वो हो जाएगा। लेकिन फ़िलहाल मुझे यहाँ से एक टेम्पलेट सिलेक्ट करना है, तो मैं आपको बता दूं जो मैंने कुछ मैसेज टेम्पलेट्स क्रिएट किए हैं उसमें से एक मैसेज टेम्पलेट मैंने क्रिएट किया है with the name new न्यू परचेज कस्टमर। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक टेम्पलेट है, मैं इसको ओपन करके आपको दिखाता हूँ। तो ये जो मैसेज टेम्पलेट है वो प्रीव्यू होने पे ऐसा दिखाई देता है। ये है एक ऑर्डर कंफर्मेशन मैसेज और उसके अंदर आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ बॉडी टेक्स्ट ऐड किया हुआ है और यहाँ कॉलर्स का ऑप्शन भी है और विजिट स्टोर के लिंक भी मैंने यहाँ डाल के रखी है। तो जब आप वहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, आपकी कैटेगरी, नेम और लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद तो वो आपको ऐसा कहीं लेकर आता है। यहाँ से आप हेडर ऐड कर सकते हैं, बॉडी, देन फुटर, कोई बटन ऐड करना चाहें तो सब चीज़ें यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो मेरा मैसेज टेम्पलेट है वो मुझे सिलेक्ट करना होगा मेरी वर्कफ्लो से। तो मैं आऊँगा इसकी नीचे ड्रॉप डाउन में और यहाँ से सर्च कर लूँगा उस न्यू परचेज कस्टमर वाले मैसेज टेम्पलेट को, और जैसे ही मैं इसको सिलेक्ट करूँगा आप देखेंगे ऑटोमेटिकली ये इसकी जो टेम्पलेट आईडी है उसको फैच कर लेगा और टेम्पलेट आईडी फैच हो चुकी है। और उसके ऐसा होते ही आप यहाँ देख सकते हैं कुछ फील्ड्स जिसके बेसिस पे मैं ये WhatsApp मैसेज उन्हें भेजूंगा, जो स्टार्ट होती है रेसिपिएंट मोबाइल नंबर की, और ये है रिक्वायर्ड रीज़न, क्योंकि जो WhatsApp मैसेज है वो हम किसी के WhatsApp नंबर पे ही भेजते हैं ना, तो इसलिए सबसे ज़्यादा रिक्वायर्ड डिटेल है। तो वो जो नंबर है वो हमें यहाँ से आप देख सकते हैं, जैसे कि ये ऑर्डर प्लेस हुआ था और ऑर्डर प्लेस होते ही जो हमें डिटेल्स मिली है उसमें कॉन्टैक्ट नंबर भी था जो कि ये रहा, ठीक है। लेकिन ये नंबर जो है वो हम मैनुअली ऐड नहीं करेंगे, मतलब कि ना ही हम इसे कॉपी पेस्ट करेंगे और ना ही हम इसको डायरेक्टली लिखेंगे। तो आप सोच रहे हैं ऐसा क्यों, रिस्पॉन्स तो आ गया है तो उसको मैनुअली नहीं लिखेंगे तो कैसे करेंगे? तो मैं आपको बता दूं उस डेटा को हमें करना होगा यहाँ पे मैप। तो ये मैप करने से होगा क्या, जैसे ही डेटा यहाँ मैप होगा तो रियल टाइम में जब कोई ऑर्डर प्लेस होगा तो जो उसकी डिटेल आएंगी, जेन्युइन डिटेल्स आएंगी, वो ऑटोमेटिकली इस वर्क फ्लो में कैप्चर हो जाएगी और उसके बेसिस पे जब ये automation रन करेगा तो उनके WhatsApp नंबर पे ऑर्डर कंफर्मेशन मैसेज चले जाएंगे। अब जब भी ऑर्डर प्लेस होगा, जाहिर सी बात है हो सकता है न्यू नेम हो उनका, कोई नए नंबर से ऑर्डर प्लेस हो रहा हो, ईमेल एड्रेस भी नया होगा, राइट। तो डिटेल्स हमेशा वेरी होगी, तो उसके लिए हमें यहाँ पे डेटा को मैप करना होगा। अब ये डेटा मैप कैसे होता है तो मैं वो भी आपको बता दूं। डेटा मैप करने के लिए आप जो ये एम्प्टी फील्ड देख रहे हैं उसको आप सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करते ही आपको यहाँ से ड्रॉप डाउन मिल जाता है आपके ट्रिगर का, जो कि है modwebs एप्लीकेशन। आप अगर इसको सिलेक्ट करते हैं तो सिलेक्ट करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं डिटेल्स टोटल जो आपको रिसीव हुई थी आपके ट्रिगर ऐप से, तो ये रही वो डिटेल्स। अब यहाँ पर चाहिए हमें क्या, रेसिपिएंट मोबाइल नंबर। तो रेसिपिएंट मोबाइल जो नंबर है वो हमें यहाँ नीचे देख सकते हैं, एडिशनल फील्ड्स जीरो वैल्यू, इसको हमको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करते ही क्या हुआ, यहाँ पर ये जो डेटा है वो मैप हो चुका है। अब ये डेटा मैप हो गया है तो न्यू रिस्पॉन्स के साथ ही ऑटोमेटिकली यहाँ से चेंज हो जाएगा और ऐसा होते ही न्यू WhatsApp मैसेज जो है हमारे उस पर्टिकुलर कस्टमर के WhatsApp पे चला जाएगा। अब यहाँ पर रेसिपिएंट मोबाइल नंबर तो ऐड कर दिया है, देन हम आगे बढ़ के देख सकते हैं यहाँ कुछ बॉडी फील्ड्स हैं, जैसे बॉडी फील्ड वन और बॉडी फील्ड टू।
तो ये बॉडी फील्ड्स क्या है, तो मैं आपको बता दूं जो मैसेज टेम्पलेट मैंने क्रिएट किया है उसकी बॉडी के अंदर मैंने कुछ वेरिएबल्स ऐड किए हैं इस ऐड वेरिएबल बटन की मदद से। तो यहाँ पर वो आप वेरिएबल देख सकते हैं, जैसे एक वेरिएबल ये रहा और ये रहा दूसरा वेरिएबल। तो ये उन्हीं बॉडी फील्ड की बात कर रहा है। और ये वेरिएबल से होता क्या है, हमेशा हमारे रिस्पॉन्सेज वेरी होते हैं। लाइक न्यू डिटेल आई तो उनका कोई न्यू नेम होगा, उसके अलावा उन्होंने जो प्रोडक्ट बाय किया हो, अलग-अलग प्रोडक्ट लोग बाय करते हैं, तो उस हिसाब से मैंने जो ये बॉडी टेक्स्ट ऐड करी है उसमें मैंने ये वेरिएबल्स ऐड किए हैं ताकि उनका जो नेम है वो वेरी होके जाए और प्रोडक्ट का जो डिटेल्स हैं वो भी वेरी होके जाए। तो वही डेटा यहाँ पर जो है मैप करना होगा। तो बॉडी फील्ड वन क्या कहती है, हाई। हाई मीन्स किसी कस्टमर को ये हाई कर रही है, तो यहाँ से हम कस्टमर नेम को सिलेक्ट कर लेंगे। वैसे ही यहाँ पर बॉडी फील्ड टू प्रोडक्ट की बात कर रही थी कि क्या प्रोडक्ट उन्होंने लिया है। तो अभी यहाँ से क्या परचेस किया था मैंने, वो था एक चेयर, राइट, सॉरी वो थी कबर्ड। तो उसको आइटम ज़ीरो नेम जो है मैं उसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ और सिलेक्ट करते ही आप देख सकते हैं डिटेल्स जो है यहाँ पर मैप हो चुकी है और ये डिटेल यहाँ मैप हो चुकी है। तो दैट मीन्स हमारी जो वर्कफ्लो यहाँ कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं सिंपली इसको यहाँ पे सेव कर दूंगा। सेव करते ही आप देख सकते हैं यहाँ डेटा सेव हो चुका है, वर्कफ्लो कंप्लीट हो चुकी है। और अब रियल टाइम में जब भी कोई न्यू ऑर्डर प्लेस होगा तो उसके ऐसा होते ही एक व्हाट्सएप कंफर्मेशन मैसेज चला जाएगा हमारे इस वर्कफ्लो की मदद से। तो वो करने के लिए मैं क्या करूँगा, मैं जाऊँगा वापस से स्टोर पे और उसके बाद कंटिन्यू करूँगा शॉपिंग। कंटिन्यू शॉपिंग करने के बाद पहले आपने देखा था मैंने कबर्ड यहाँ से परचेज़ किया था, अब मैं कोई और प्रोडक्ट परचेज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ से चेयर परचेज़ कर लेते हैं। चेयर पे आने के बाद मैं इसको ऐड टू कार्ट करूँगा और करूँगा checkout now. Checkout now पे आने के बाद यहाँ से मुझको इसको प्रोसीड करना होगा to checkout. Proceed to checkout कर देता हूँ और देन यहाँ पर आप डिटेल देख सकते हैं कि पहले से ही कस्टमर डिटेल एडेड है, लेकिन मैं क्या करूँगा, मैं न्यू डिटेल इसमें ऐड करूँगा ताकि मैं आपको रियल टाइम में इस कैसे रिस्पॉन्स आते हैं वो दिखा सकूँ। तो यहाँ मैं टाइम, यहाँ पर जो कस्टमर नेम है वो ऐसे डाल देता हूँ like data demo. Okay, name मैं ऐसे ही डिटेल में जो है ये सब ऐसे ही रखूँगा, डेमो डिटेल्स टाइप। और यहाँ पर ईमेल एड्रेस भी ऐसे ही कोई डाल देता हूँ like demo at the rate dummy dot com. Then shipping address में हाउस नंबर यहाँ पर मैं डाल देता हूँ house number seventy five. Then city यहाँ से भोपाल और जिप कोड कुछ भी ऐसे ही रैंडम। आगे बढ़ते हुए यहाँ मोबाइल नंबर मुझे डालना होगा और इस बार मैं डालूंगा एक genuine WhatsApp number, real WhatsApp number, जिस पे मैं आपको ये मैसेज दिखा सकूं। और वो मैं आपको बता दूं जो WhatsApp है वो ये रहा, जिसके अंदर करंट में कोई भी चैट नहीं है। दैट मीन्स यहाँ पर अभी कोई मैसेज है नहीं। तो होगा क्या, जब मैं ये ऑर्डर प्लेस करूँगा तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली यहाँ पर एक मैसेज आ जाएगा। उसके लिए यहाँ WhatsApp नंबर डालूंगा मैं, और ये जो WhatsApp नंबर मैं डाल रहा हूँ वो सॉरी मैं दिखा नहीं सकता हूँ क्योंकि वो एक रियल नंबर है, इसलिए यहाँ पर मैं जैसे ही प्रोसीड के पेज पे आऊँगा तो मैं अब डायरेक्ट वहाँ से मेरा ये वीडियो आगे देख सकेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं thank you for your order आया और ऐसा होते ही यहाँ पर एक WhatsApp मैसेज अपीयर हो चुका है। रीज़न मैंने वहाँ पर मेरा WhatsApp नंबर डाला था और यहाँ पर ये मैसेज जो है वो ऑटोमेटिकली आया है, जो कि कहता है हाई डेटा डेमो, मैंने यही नाम दिया था। Then thank you for shopping with us, your order has been successfully placed for chair. तो हैप्पी शॉपिंग पैबली, और यहाँ कॉलर्स का ऑप्शन और विजिट स्टोर का ऑप्शन आ चुका है। तो है ना कितना ही ऑसम automation ये और कितना ही सक्सेसफुली ये काम कर रहा है। इंस्टेंटली आपने देखा जैसे ही मैंने ऑर्डर प्लेस किया मुझे WhatsApp कंफर्मेशन मैसेज आ गया है और ये इसी तरीके से ऑटोमेट होता रहेगा जब तक ये वर्कफ्लो यहाँ ऑन रहेगी। आपको दोबारा कुछ नहीं करना है, एक बार बस आप यहाँ पर ये वर्कफ्लो को सेटअप कर दीजिए। देन रियल टाइम में जिस हिसाब से मेरे WhatsApp पे ये कंफर्मेशन मैसेज आया है, जो भी उस ऑर्डर को प्लेस करता चलेगा उनके WhatsApp पे ऑटोमेटिकली मैसेजेस चले जाएंगे। एक और ख़ास बात, यहाँ ये जो मैंने वर्कफ्लो क्रिएट करी है इसका जो लिंक है वो मैं ऐड करूँगा मेरे इस वीडियो डिस्क्रिप्शन के साथ। तो अगर आप चाहते हैं मेरी वर्कफ्लो को आपके अकाउंट में फ्री में ओपन करके देखना तो आप ऐसा कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं सेम वर्कफ्लो को इंस्टेंटली क्रिएट करना तो आप मेरी इस वर्कफ्लो को क्लोन करके भी ऐसा कर सकते हैं।
तो था ना आसान, और ऐसे ही आसान automation के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक जरूर कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिएगा। और अगर आपके मन में कोई सवाल तो वो हमें बता दीजिए forum dot Pabbly dot com पे, और एक बार हमारी प्राइसिंग लिंक भी जरूर देखिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।